हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? एकदम मज़े में, प्रिपरेशन ठीक चल रही है। डियर स्टूडेंट्स, आज हम करने वाले हैं, आज हमारा टॉपिक जो है, today we are going to study about glaciers, GLACIERS OF JAMMU AND KASHMIR, GLACIERS OF JAMMU AND KASHMIR UT as well as Ladakh UT. हम दोनों के GLACIERS आज पढ़ने वाले हैं। एक तो जम्मू एंड कश्मीर यूटी के जो GLACIERS हैं और दूसरा लद्दाख यूटी के। आपको मालूम होगा कि मैक्सिमम GLACIERS जो है वो कहाँ पर आते हैं? लद्दाख में। Maximum GLACIERS are present in Ladakh. तो आज हम पढ़ेंगे GLACIERS। तो चले, आपको पता होगा ग्लेशियर क्या होता है। ग्लेशियर जो है ये एक मॉस बॉडी होती है। पहले मैं डेफिनेशन बताता हूँ यहाँ पर आपको। A glacier is a large mass of ice. ये एक लार्ज मास ऑफ आइस होता है। किसका होता है? आइस का। विच मूव स्लोली, जो कि स्लोली मूव करता है, यानी कि it is a mass of ice, large mass of ice which move slowly. GLACIERS कहाँ पाए जाते हैं? Near poles and at high altitude and in mountains. यानी कि GLACIERS यहाँ तो पोल्स पे पाए जाते हैं। पोल्स जैसे आपको पता है south pole and north pole, वहाँ पर GLACIERS पाए जाते हैं। यहाँ पर आपका इस साइड साउथ पोल आता है, इस साइड इस सॉरी एक सेकंड, यहाँ पर आपका साउथ पोल आता है, यहाँ पर नॉर्थ पोल आता है। या तो आपको GLACIERS यहाँ पर मिलेंगे या तो यहाँ पर मिलेंगे। उसके अलावा और कहाँ पर GLACIERS मिलते हैं? और मिलते हैं माउंटेनियस रेंजेस में। ये माउंटेनियस रेंजेस होती हैं, तो इन माउंटेनियस रेंजेस के ऊपर जो है आपको GLACIERS मिलते हैं। और उन GLACIERS से जो है डिफरेंट डिफरेंट नदियाँ या रिवर्स आप कहेंगे यहाँ पर उनसे निकलती हैं। तो ये union territory of Jammu and Kashmir जो है या लद्दाख, ये हिमालय में ही पाई जाती है, यानी कि it is present, it lies in the Himalayan region. तो इसका मतलब क्या हुआ? तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर GLACIERS प्रेजेंट हैं। तो वो GLACIERS क्या क्या हैं वो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। आज का हमारा पहला ग्लेशियर जो है, स्टार्ट करते हैं पहले ग्लेशियर से, वो है Baltoro glacier. Baltoro glacier, Baltoro glacier जो है ये लोकेटेड, ये कहाँ पर लोकेटेड है? It is located in Karakoram mountain ranges. कहाँ पर? काराकोरम माउंटेन रेंजेस पर। तो या आगे मैं आगे चल के मैं आपको मैप भी दिखाऊंगा इसका कि बाल्टोरो ग्लेशियर कहाँ पर आता है।
तो ये कहाँ पर पाया जाता है? काराकोरम माउंटेन्स में। काराकोरम माउंटेन्स के ऊपर जो है बाल्टोरो ग्लेशियर। इसकी लंबाई कितनी है? What is the length of the Baltoro glacier? इसकी लंबाई जो है ये तकरीब ये सिक्सटी थ्री किलोमीटर लॉन्ग है। और ये कहाँ पर लोकेट, ये किस एरिया में लोकेटेड है? काराकोरम माउंटेन रेंजेस में आता है, मगर लोकेट किस एरिया में ये लोकेटेड है? It is located in Gilgit Baltistan region of Pakistan, जो कि पाकिस्तान में आता है। और ये किस रिवर को फेड करता है? किस रिवर, कौन सा रिवर इससे ऑरिजिनेट होता है? इससे रिवर ऑरिजिनेट होता है शिगर रिवर। शिगर रिवर जो कि ट्रिब्यूटरी है किसकी, जो कि बाद में किस में चला जाता है शिगर रिवर, वो बाद में इंडस रिवर में चला जाता है। और ये ऑरिजिनेट होता है किससे? ग्लेशियर से। इंडस रिवर भी किससे ऑरिजिनेट होता है? ग्लेशियर से ही। ये मैंने आपको पढ़ाया सियाचिन ग्लेशियर, जब मैंने आपको पढ़ाया मैंने आपको बोला था उसका वेस्ट साइड जो है वहीं से ऑरिजिनेट होता है इंडस रिवर। तो शिगर रिवर भी ऑरिजिनेट किससे होता है? ग्लेशियर से। कौन से ग्लेशियर से? बाल्टोरो ग्लेशियर से। और ये फिर मूव करता है किसकी तरफ? इंडस रिवर की तरफ, और ये ट्रिब्यूटरी बन जाता है इंडस रिवर की। तो उसके बाद जो है ये आगे चला जाता है। तो ये जो है ये बाल्टोरो ग्लेशियर, इसके मुतलिक थोड़ा सा और जानेंगे। ये जो है ये central slopes of central Karakoram range, जो स्लोप्स हैं सेंट्रल स्लोप्स, यानी कि ये मान लो ये काराकोरम रेंज है, जो सेंट्रल स्लोप्स हैं इन सेंट्रल स्लोप्स के साउदर्न स्लोप्स में, यानी कि साउथ साइड में, जो साउथ साइड आएगा उसके साउथ साइड में, यानी कि मैंने अभी आपको कहा ये साउथ है, ये नॉर्थ है, ये साउथ है। तो साउथ कौन सा साइड आता है? ये, ये साइड वाला साउथ। तो इस साइड वाले साउथ में, यानी कि यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो इस साइड नॉर्थ आएगा, इस साइड साउथ आएगा। तो साउदर्न स्लोप्स पे ये प्रेजेंट है। कौन सा ग्लेशियर? बाल्टोरो ग्लेशियर। इसकी लंबाई कितनी है? 63 किलोमीटर। इससे कौन सा रिवर ऑरिजिनेट होता है? शिगर रिवर। वो फिर किस में जा गिरता है? वो फिर जाता है इंडस रिवर में। इसकी दो लार्ज ट्रिब्यूटरी, ट्रिब्यूटरी GLACIERS हैं, यानी कि इसके दो GLACIERS, ट्रिब्यूटरी GLACIERS. एक तो हो गया रिवर की ट्रिब्यूटरी, यानी कि कोई रिवर ऑरिजिनेट होता है तो वो किस में जा गिरता है वो अलग हो गया। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं ग्लेशियर की ट्रिब्यूटरी, यानी कि इस ग्लेशियर के दो छोटे छोटे, दो बड़े बड़े ग्लेशियर हैं, यानी कि इस ग्लेशियर के वो दो बड़े बड़े ग्लेशियर क्या है, एक तो प्रेजेंट है किस साइड में, one form south western slope on the Gasherbrum peak, यानी कि एक पीक साउथर्न साइड पे आता है जिसको गशरबम कहा जाता है, गशरबम एक माउंटेनियस पीक है। और दूसरा जो है वो नॉर्थ वेस्टर्न, नॉर्थ वेस्टर्न ये नॉर्थ साइड है, नॉर्थ और वेस्टर्न साइड के जो आता है तो उसको कहते हैं मशरबम पीक। ये गशरबम है, ये मशरबम है।
ये मशरब्रम और ये गाशरब्रम, इन दोनों के ऊपर जो है दो लार्ज ट्रिब्यूटरी GLACIERS, इसी ग्लेशियर के दो ट्रिब्यूटरी GLACIERS प्रेजेंट हैं। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट जो है वो है बियाफो ग्लेशियर। बियाफो ग्लेशियर भी किस एरिया में आता है? Baltistan area, north of Jammu and Kashmir, यानी कि जम्मू कश्मीर के नॉर्थ में आता है। जब हम नॉर्थ की तरफ, नॉर्थ की बात करते हैं तो नॉर्थ में क्या आता है? लद्दाख की तरफ हम चले जाते हैं। किस तरफ चले जाते हैं? North of Jammu and Kashmir, यानी कि लद्दाख, उस तरफ जब चले जाते हैं तो यही वहीं पर पाया जाता है। On the southern slopes of Karakoram range, जो साउदर्न स्लोप्स हैं काराकोरम रेंज की, उसी के ऊपर। मैंने आपको अभी बोला साउदर्न स्लोप्स कहाँ पर पाई जाती हैं। और इसकी लंबाई कितनी है? It is about sixty kilometre long. इसकी लंबाई कितनी है? सिक्सटी किलोमीटर इसकी लंबाई है। तो ये हो गया बिया, बियाफो ग्लेशियर। बियाफो ग्लेशियर के बाद हम नेक्स्ट मूव करते हैं। नेक्स्ट जो है वो है हिस्पर ग्लेशियर। क्या है? हिस्पर ग्लेशियर। हिस्पर ग्लेशियर जो है ये कहाँ पर लोकेटेड है? हिस्पर ग्लेशियर भी बल्टिस्तान एरिया में ही आता है, north of Jammu and Kashmir. ये याद रखना, सारे मैंने कहे north of Jammu and Kashmir, north of Jammu and Kashmir और नॉर्थ ऑफ, तीसरा भी north of Jammu and Kashmir and Ladakh, on the southern slopes of Karakoram range. पिछले जो ग्लेशियर है ये भी southern slopes of Karakoram range, southern slopes of Karakoram range, ये भी मैंने बोला southern slopes of Karakoram range. तो बियाफो ग्ले हिस्पर ग्लेशियर भी सेम है साउदर्न स्लोप्स ऑफ काराकोरम। इसकी लंबाई कितनी है? इसकी लंबाई है 49 किलोमीटर, 49 किलोमीटर इसकी लेंथ है। ये कनेक्टेड किसके साथ है? बियाफो ग्लेशियर, और दोनों मिला के बनाते हैं 100 kilometre long highway of ice. ये दोनों मिलते हैं, यानी कि अभी मैंने आपको कहा ये बियाफो ग्लेशियर है 60 किलोमीटर और ये जो है ये है 49 किलोमीटर की लेंथ का। तो ये तकरीबन अबाउट हंड्रेड किलोमीटर हाईवे बनाते हैं। क्या बनाते हैं? हाईवे। वो हाईवे किसका है? वो आइस शीट का है, यानी कि आइस का होता है। फिर ये फीड किसको करता है? शिगर रिवर को, यानी कि ये ये जब मेल्ट होता है फियाफो, ये हिस्पर ग्लेशियर, तो ये इससे कौन सी नदी जो है चलती है, उसको कहते हैं शिगर रिवर। यानी कि शिगर रिवर जो है वो इसके पानी से ही भरती रहती है, यानी कि इसका पानी जो निकलता है वो शिगर रिवर में चला जाता है। तो ये था हिस्पर ग्लेशियर। हिस्पर ग्लेशियर के बाद नेक्स्ट ये मैं दिखाता हूँ आपको यहाँ पर, ये देखिए ये है बियाफो ग्लेशियर, ये मैं इमेज दिखा रहा हूँ, यहाँ पर मैप दिखा रहा हूँ। ये है बियाफो ग्लेशियर, ये है हिस्पर ग्लेशियर। और जो है मैंने क्या कहा आपको अभी, बियाफो हिस्पर ग्लेशियर और Baltoro glacier. Baltoro glacier same region में आता है। ये इससे कौन सी रिवर ऑरिजिनेट होती है? शिगर रिवर। तो उसका मतलब क्या हुआ? उसका मतलब हुआ कि बाल्टरो ग्लेशियर भी इसी के साथ है, यानी कि ये आप देख सकते हैं यहाँ पर, एक सेकंड मैं दिखाऊंगा आपको, ये आप देख सकते हैं, ये ये यहाँ पर जो है ये बाल्टरो ग्लेशियर है, ये बियाफो ग्लेशियर है और ये हिस्पर ग्लेशियर है। हिस्पर ग्लेशियर जो है ये फेड करता है, यानी कि इसका पानी जो है वो निकल के फिर किसके साथ मिलता है, आगे जो दरिया आता है ऐसे ऐसे चल के यहाँ से फिर जो है उसके साथ मिलता है। क्या क्या कहा मैंने आपको, शिगर रिवर, शिगर रिवर के साथ। शिगर रिवर को फीड करता है बाल्टरो ग्लेशियर, यानी कि बाल्टरो ग्लेशियर से ऑरिजिनेट होती है शिगर रिवर। शिगर रिवर जो है वो आगे फिर चले जाती है इंडस में। इंडस जो है वो ऐसे फ्लो करती है, ये सियाचिन ग्लेशियर है, सियाचिन ग्लेशियर से ऐसे इंडस आ गई, वो ऐसे ऐसे चल के फिर यहाँ से इधर चलती है। तो ये जो सिया इंडस रिवर है, इस इंडस रिवर की ट्रिब्यूटरी है शिगर रिवर, जो कि ऑरिजिनेट होती है इस बाल्टरो ग्लेशियर से, और यहाँ से जो पानी मेल्ट होके चला जाता है तो वो भी चला जाता है किसमें, शिगर रिवर में। समझ आ गई बात? Is everything clear about this? तो यहाँ पर मैं आपको बोलूँ ये सियाचिन ग्लेशियर है, ये चोगो लुंगमा ग्लेशियर है, ये वियाफू ग्लेशियर है, ये कुछ GLACIERS के नेम हैं जो यहाँ पर दिए हुए हैं। चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं। नेक्स्ट जो है वो है सियाचिन ग्लेशियर। सियाचिन ग्लेशियर जो है वर्ल्ड का, Siachen glacier one of the world's longest mountainous glaciers, यानी कि ये सेकंड नंबर पे आता है। सियाचिन ग्लेशियर जो है ये सेकंड नंबर पे आता है वर्ल्ड में glacier, lying in the Karakoram range system of Kashmir near the India Pakistan border, extending for 76 kilometre इसकी लंबाई है। It extends up to 76 kilometre from north north west to south south east, यानी कि नॉर्थ से लेकर नॉर्थ, नॉर्थ से लेकर नॉर्थ वेस्ट तक, नॉर्थ वेस्ट तक, और उसके बाद साउथ से लेकर कहाँ तक, साउथ ईस्ट तक, साउथ ईस्ट तक, यानी कि ये ऐसे एरिया बनाता है। और ये जो है ये बनता है वर्ल्ड का second largest glacier. It is the source of 50 M I long Nubra river, यानी कि नुब्रा, नुब्रा रिवर जो है, नुब्रा रिवर भी ऑरिजिनेट होती है किससे, सियाचिन ग्लेशियर से। और जो नुब्रा रिवर है जो कि ट्रिब्यूटरी है किसकी, श्योक रिवर की। नुब्रा रिवर यहाँ पर मैं बता दूं आपको, नुब्रा रिवर जो है वो किस में फेल करती है, वो करती है फेल। यहाँ पर मैं आपको इसकी इमेज दिखाऊंगा। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर पड़ता है नुब्रा, ये जो एरिया है ना आपका, यहाँ पर, यहाँ पर पड़ता है, इस एरिया में पड़ता है नुब्रा। यहाँ पर नुब्रा ग्लेशियर है और इससे ऑरिजिनेट होती है रिवर जिसको कहा जाता है नुब्रा रिवर। और नुब्रा ग्लेशियर से जो रिवर ऑरिजिनेट होती है उसको कहा जाता है नुब्रा रिवर। ये नुब्रा रिवर किस में चली जाती है, ये, ये नुब्रा रिवर जो है ये फिर चली जाती है आगे श्योक रिवर में। किसमें, श्योक रिवर, यानी कि ये ट्रिब्यूटरी है किसकी, श्योक रिवर की। सॉरी, नुब्रा ग्लेशियर, ये सियाचिन ग्लेशियर से ऑरिजिनेट होती है नुब्रा रिवर। उसके साथ साथ जो है ये ट्रिब्यूटरी बन जाती है किसकी? श्योक रिवर की, जो कि इन, जो कि फिर ट्रिब्यूटरी बन जाती है किसकी? इंडस रिवर की। यानी कि श्योक रिवर इंडस रिवर की ट्रिब्यूटरी बन जाती है और नुब्रा रिवर श्योक रिवर की ट्रिब्यूटरी बन जाती है। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट। उसके साथ साथ मैं आपको बताऊंगा जो सियाचिन ग्लेशियर है, इसमें आते हैं ममोस्टोंग एंड शेलकर कॉटन, जो कि लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी GLACIERS हैं किसकी? सियाचिन ग्लेशियर की। एक तो ममोस्टोंग है, एक है ममोस्टंग जो कि एम से स्टार्ट होता है ममोस्टंग, और है शेलखर कॉटन। ये दोनों ट्रिब्यूटरी GLACIERS हैं किसके? इसके सियाचिन ग्लेशियर के। और नुब्रा, रिमो, सॉल्टर ग्लेशियर, ये जो है ये पार्ट्स हैं किसके? इस मैसिव ग्लेशियर के। इस मैसिव ग्लेशियर के पार्ट्स हैं क्या? नुब्रा, रिमो और सॉल्ट्रो GLACIERS, ये पार्ट्स हैं सियाचिन ग्लेशियर के। तभी मैंने कहा आपको कि नुब्रा रिवर जो है ऑरिजिनेट कहाँ से होती है? नुब्रा रिवर जो है ये कहाँ से ऑरिजिनेट, अभी मैंने बोला आपको ये नुब्रा ग्लेशियर से ऑरिजिनेट होती है। पर नुब्रा ग्लेशियर जो है ये पार्ट किसका है? ये पार्ट है सियाचिन ग्लेशियर का। किसका? सियाचिन ग्लेशियर का। तभी इसने यहाँ पर दिखाया है कि नुब्रा रिवर जो है वो ऑरिजिनेट होती है इसी से, मगर वो एक्चुअली में ऑरिजिनेट होती है किससे? नुब्रा ग्लेशियर से। चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं। नेक्स्ट जो है वो है नुब्रा ग्लेशियर। नुब्रा ग्लेशियर जो है ये लोकेटेड है कहाँ पर? लद्दाख रीजन में, on the southern slopes of Karakoram range. मैंने आपको अभी दिखाया था काराकोरम रेंज, उसके साउदर्न स्लोप्स पे आता है नुब्रा ग्लेशियर। क्या आता है? नुब्रा ग्लेशियर, जो कि लोकेटेड कहाँ पर है? लद्दाख रीजन में। और इसी से ऑरिजिनेट होती है एक रिवर जिसको कहा जाता है नुब्रा रिवर। नुब्रा रिवर किससे ऑरिजिनेट होती है अब? नुब्रा ग्लेशियर से। फिर ये जो नुब्रा रिवर है ये जाके गिरती है किसके, किसमें? श्योक रिवर में, और ये ट्रिब्यूटरी बन जाती है श्योक रिवर की। और अल्टीमेटली श्योक रिवर जो है ये किसमें चली जाती है? इंडस। सॉरी मैं कहाँ था? नुब्रा रिवर जो है ये ऑरिजिनेट होती है नुब्रा ग्लेशियर से, और उसके बाद जो है ये श्योक रिवर में चली जाती है। श्योक रिवर जो है अल्टीमेटली किस रिवर में चली जाती है? ये चली जाती है इंडस रिवर में। तो नुब्रा रिवर जो है किसकी ट्रिब्यूटरी बन गई? श्योक रिवर की। श्योक रिवर जो है किसकी ट्रिब्यूटरी बन गई? इंडस रिवर की। तो ये था नुब्रा ग्लेशियर के रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। आगे चल के देखते हैं, आगे जो है वो है रेमो ग्लेशियर। नंबर छः पे आता है Remo glacier. This glacier consists of three glacier groups. इसमें तीन ग्लेशियर, छोटे छोटे तीन ग्लेशियर ग्रुप्स आते हैं जो कि ईस्ट ऑफ सियाचिन ग्लेशियर आते हैं। यानी कि मैंने अभी आपको बताया ये सियाचिन ग्लेशियर है, यहाँ पर सियाचिन ग्लेशियर है। तो मैंने अभी आपको कहा कि ये साइड जो है पिछला साइड ये नॉर्थ आता है, ये जो है ये साउथ आता है।
और ये जो है ये ईस्ट साइड आता है, ये वेस्ट साइड आता है। जो ईस्ट साइड है, ईस्ट साइड में जो आते हैं छोटे छोटे ग्रुप्स ग्लेशियर के, उनको कहा जाता है Rimo glacier. Three glacier groups, north, central and south, which are located, जो कि कहाँ पर लोकेटेड है, at an altitude between six thousand to seven thousand metre above mean sea level, यानी कि सी लेवल के छः हज़ार सात सौ सात हज़ार जो मीन सी लेवल जो है उसके ऊपर पाए जाते हैं। और ये जो ग्लेशियर है ये फीड करता है किसको, श्योक रिवर को। यानी कि इससे कौन सी, अब यहाँ पर क्वेश्चन अरेंज होता है, अराइज होता है कि कौन सी रिवर जो है अराइज होती है रिमो ग्लेशियर से, तो आपका आंसर होना चाहिए श्योक रिवर। श्योक रिवर जो है ये किससे निकलती है, ये निकलती है रिमो ग्लेशियर से। तो ये थे कुछ important points about Rimo glacier. Next चलते हैं, नेक्स्ट ये देखिए यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा, ये कुछ GLACIERS हैं, आपको याद रहेंगे। ये देखिए ये जो है ये बाट, बाल, बाटरू है, बाल्ट्रू जिसको हम बाल्ट्रू ग्लेशियर, ये बतूरा ग्लेशियर के नाम से जानते हैं। ये खुर्दोपिन है, ये हिस्पर ग्लेशियर है, ये बियोफी ग्लेशियर है, ये बाल्ट्रू है, ये चोमोलुंगमा ग्लेशियर है, ये दमीर ग्लेशियर है, ये सियाचिन ग्लेशियर है। ये सारे जो है ये कहाँ पर आते हैं, जम्मू एंड कश्मीर में। और, और कहाँ पर पाए जाते हैं, काराकोरम रेंजेस में। कहाँ पर, काराकोरम जो पहाड़ियाँ हैं उनके ऊपर पाए जाते हैं ये GLACIERS। आपको इस मैप से याद रहेगा कौन कौन से GLACIERS वो कहाँ पर पाए जाते हैं और किस एरिया में आते हैं और कौन सी पहाड़ी पे पाए जाते हैं। तो ये काराकोरम रेंजेस में पाए जाते हैं, जिन काराकोरम रेंजेस के ऊपर जो है डिफरेंट डिफरेंट छोटी छोटी बड़ी बड़ी पहाड़ियाँ पाई जाती है। जैसे आप देखते हैं कि के टू जो है ये पाई जाती है, या गशर ब्रह्म मशर ब्रह्म आते हैं, ऐसे ही डिफरेंट डिफरेंट माउंटेनियस पीक्स जो है वो आती हैं, ज़ंस्कार रेंजेस आती हैं, हिमालयन रेंजेस जो है ये इसमें आती हैं। तो ये जो है ये माउंटेन, ये GLACIERS जो हैं ये यहाँ पर पाए जाते हैं। चले मूव करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट जो है वो है Saltoro glacier, located on India and Pakistan border, situated near Sarchu in the Saltoro massif. ये साल्ट्रो मैसिफ में पाई जाती है, जो कि कहाँ पर पाई, कहाँ पर है, लोकेटेड है, इंडिया और पाकिस्तान बॉर्डर के भी, बॉर्डर के पा, पास, यानी कि जहाँ पर इंडिया और पाकिस्तान का बॉर्डर है, यानी कि एलओसी जिसको कहा जाता है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, वहाँ पर ही पाया जाता है साल्ट्रो ग्लेशियर। ये ग्लेशियर जो है ये वाटर प्रोवाइड करता है दो स्ट्रीम्स को, Saltoro river to one of the two streams, दो में से एक स्ट्रीम्स को ये वाटर प्रोवाइड करता है। क्या, क्योंकि आपने अगर पिछला लेक्चर देखा होगा जब, जब मैंने रिवर्स पढ़ाया था तो वहाँ पर मैंने बोला था साल्ट्रो की दो ब्रांचेस निकलती है। तो ये जो है ये प्रोवाइड करता है वाटर किसको, साल्ट्रो रिवर को।
नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट जो है वो है पराकचिक ग्लेशियर। पराकचिक ग्लेशियर जो है ये 85 kilometre south of Kargil district. कितने kilometre? 85 kilometre south of Kargil district of Ladakh in the slopes of Nunkun mountains. कहाँ पर? नुनकुन माउंटेन्स, यानी कि जो स्लोप्स पाई जाती हैं, जो स्लोप्स ऑफ नुनकुन माउंटेन्स है, उन माउंटेन्स के ऊपर जो है इस ग्लेशियर को पाया जाता है। किस ग्लेशियर को? पराकचिक ग्लेशियर। ये किस रिवर को फीड करता है, यानी कि इससे कौन सा रिवर ऑरिजिनेट होता है? सुरू रिवर। सुरू रिवर इससे ऑरिजिनेट होता है। किससे? पराचिक ग्लेशियर से। इसकी लंबाई कितनी है? 14 किलोमीटर इसकी लंबाई है। तो उसके बाद जो है मैं आपको मैप में दिखाऊंगा पराकचिक ग्लेशियर। ये देखिए, ये है, ये जो है ये स्टडी एरिया किया गया है, ये इसमें दिखाया गया है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर, ये जो एरिया है यहाँ पर पाया जाता है पराकचिक ग्लेशियर। ये दो अलग अलग इमेजेस हैं यहाँ पर। एक तो ये है, ये इसमें पराकचिक ग्लेशियर है, ये जो है ये नुनकुन माउंटेन्स है। कहाँ पर है? यहाँ पर नुनकुन माउंटेन्स है। इन्हीं के पास जो है पाया जाता है किसको? प्रैक्चिक ग्लेशियर। अब अब जब हम यहाँ चलेंगे मैप में, तो मैप में मैं आपको दिखाऊंगा ये स्टडी एरिया है, स्टडी एरिया नंबर फर्स्ट, ये फर्स्ट है और ये सेकंड है। एक में आया है पराकचिक ग्लेशियर, दूसरे में आया है ड्रैंग ड्रोंग ग्लेशियर, जिसको ड्यूरिंग जिरिंग ग्लेशियर के नाम से भी जाना जाता है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर ये नुनकुन माउंटेन है। एक सेकंड में पेन की, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर जो मैंने हाईलाइट किया हुआ है, तो ये है, एक सेकंड सॉरी, ये कभी कभार पेन भी काम नहीं करता है। ये देखिए, ये जो है ये नुनकुन माउंटेन्स है। इन नुनकुन माउंटेन्स के पास ही पाया जाता है किसको? पराकचिक ग्लेशियर को। अब आपने देखा नुनकुन माउंटेन्स, ये नुन और नीचे जो है <clears throat> इसके आता है कुन, नुनकुन माउंटेन्स के बीच में पाया जाता है कौन? पराकचिक ग्लेशियर। उसके बाद नेक्स्ट ग्लेशियर जो है वो है ड्रिंग ड्रंग ग्लेशियर, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो नंबर थर्ड जो लोकेशन है ये यहाँ पर, ये यहाँ पर नंबर सेकंड जो लोकेशन है जो कि एक स्क्वायर में दी हुई है, तो इस यहाँ पर आता है क्या, कौन सा ग्लेशियर? ड्रेंगड्रुंग ग्लेशियर, ड्रेंगड्रुंग ग्लेशियर। चलिए नेक्स्ट मैं आपको बताऊंगा Shafat glacier. It is situated in the north eastern Himalayan range. Shafat glacier जो है ये नॉर्थ ईस्टर्न हिमालयन रेंज में आता है। आपने पीछे जो देखे वो कहाँ पर आते थे? काराकोरम रेंजेस में। कहाँ पर आते थे? काराकोरम रेंजेस में। तो ये जो है ये कुछ GLACIERS है, प्रैक्टिक ग्लेशियर या शफात ग्लेशियर, ये हिमालयन रेंज में आते हैं। और इनकी लंबाई, इसकी लंबाई कितनी है? 14 किलोमीटर लॉन्ग।
Located 85 kilometre away from Kargil, यानी कि कारगिल से ये 50 85 किलोमीटर की दूरी पर है। Lies near the border of Jammu and Kashmir and Ladakh, यानी कि जहाँ पर जो है बॉर्डर किसका है, जम्मू एंड कश्मीर यूटी और लद्दाख यूटी का बॉर्डर जहाँ पर है वहीं पर पाया जाता है। क्या ये मान लो ये इस साइड में जम्मू एंड कश्मीर है, यहाँ पर लद्दाख है, तो इस बॉर्डर पर जो है यहाँ पर पाया जाता है कौन सी, कौन सा glacier, Shafat glacier. The glacier is connected with Parakchi glacier. Glacier जो है ये कनेक्ट किसके साथ है, पराकच ग्लेशियर। तो अब कहाँ पर आएगा ये, जब ये पराकच ग्लेशियर के साथ कनेक्टेड है शफात ग्लेशियर, तो इसका मतलब हुआ ये यहीं पर आता है, जहाँ पर ये पराकच ग्लेशियर आता है वहीं पर आता है। पराकच ग्लेशियर नुनकुन माउंटेन्स के स्लोप्स के ऊपर पाया जाता है। ये नुनकुन माउंटेन्स है जो मैंने यहाँ पर आपको दिखाया, ये नुनकुन माउंटेन्स है। नुनकुन माउंटेन्स की स्लोप्स पर पाया जाता है, तो उसी के साथ जो है शफात ग्लेशियर भी है, तो हिमालयन रेंज में आता है शफात ग्लेशियर। नेक्स्ट जो है ये मैंने आपको पीछे समझाया बियाफो हिस्पर कहाँ कहाँ आते हैं। नेक्स्ट जो है वो है मचोई ग्लेशियर। मचोई ग्लेशियर जो है it is situated on north eastern Himalayan range 30 kilometre from Drass at Zojila pass, यानी कि ये भी कहाँ पर आता है, जो है जम्मू कश्मीर और लद्दाख यूटी का बॉर्डर जो है ये भी वहीं पर पाया जाता है, क्योंकि आपको पता है जोजिला पास जो है ये कहाँ पर पाया जाता है, ये बॉर्ड दो बॉर्डर्स के बीच में पाया जाता है जोजिला पास, तो यहीं पर है Machoi glacier. This glacier is source of, इस ग्लेशियर से कौन सा रिवर और रिवर ऑरिजिनेट होता है, सिंध रिवर से ऑरिजिनेट होता है। मचोई ग्लेशियर से कौन सा रिवर ऑरिजिनेट होता है, सिंध रिवर, जो कि फ्लो करता है किसकी तरफ, वेस्टवर्ड, वेस्टवर्ड फ्लो करता है। यानी कि मचोई ग्लेशियर से दो रिवर्स ऑरिजिनेट होते हैं, एक रिवर सिंध रिवर है जो कि फ्लो करता है वेस्टवर्ड, यानी कि ये मान लो ये वेस्ट है, ये ईस्ट है, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, साउथ वेस्ट। तो मैं क्या कह, कह रहा था आपको, मैं कह रहा था आपको कि जो मछाई ग्लेशियर है इससे दो रिवर्स ऑरिजिनेट होते हैं, एक रिवर है सिंध रिवर और दूसरा है जो ईस्टवर्ड फ्लो करता है उसको कहा जाता है द्रास रिवर। यहाँ पर मैंने आपको दिखाया था ये वेस्ट साइड है, ये जो है ये वेस्ट साइड है, ये ईस्ट साइड है, यहाँ से ईस्ट साइड है, यहाँ से वेस्ट साइड है। अब मैं कह रहा हूँ कि सिंध रिवर जो है ये वेस्टवर्ड फ्लो करती है, यानी कि ये इस तरफ फ्लो करेगी, और जो द्रास रिवर है ये ईस्टवर्ड फ्लो करती है, यानी कि ये इस तरफ फ्लो करती है। ग्लेशियर यहाँ पर प्रेजेंट है, जो इस साइड रिवर फ्लो करेगा उसको कहा जाता है सिंध रिवर, और जो इस साइड फ्लो करेगा इसको कहा जाता है, इस साइड जो है इसको कहा जाता है द्रास रिवर। इस साइड द्रास रिवर आता है, इस साइड सिंध रिवर आता है, और फिर ये दोनों जो है आगे चल के मिलते हैं, ये ट्रिब्यूटरीज बन जाती हैं जो है आगे इंडस रिवर, फिर Shyok river Shyok river, Indus river, ये ट्रिब्यूटरीज बन जाती है। तो उसके बाद जो है ये इस ग्लेशियर की लंबाई कितनी है? एट किलोमीटर लॉन्ग है ये। कितना? एट किलोमीटर लॉन्ग है मछाई ग्लेशियर। नेक्स्ट ग्लेशियर में मूव करते हैं। नेक्स्ट जो है वो है Rakaposhi glacier. Rakaposhi glacier is on the lower slopes of Karakoram ranges. ये अब कराकोरम रेंजेस में आता है। जो पिछले तीन ग्लेशियर्स मैंने आपको पढ़ाए वो हिमालयन रेंजेस में, उससे पहले जो मैंने पढ़ाए तो वो कराकोरम रेंजेस। अब ये भी कराकोरम रेंजेस में आता है। Rakaposhi glacier is on lower slopes of Karakoram ranges in Gilgit region of Ladakh, placed on the north slopes of Rakaposhi Massif. This glacier lies in trough whose bottom inclines to north and north west, जिसका बॉटम जो है नॉर्थ और नॉर्थ वेस्ट की तरफ फैला हुआ है, यानी कि बॉटम जो है वो उसका नॉर्थ और नॉर्थ वेस्ट की तरफ फ्लो फैला हुआ है, यानी कि इसका जो जो इसका लंबाई के हिसाब से जो ये किस तरफ फैला हुआ है, नॉर्थ और नॉर्थ वेस्ट की तरफ। द वाटर विच मेल्ट्स, जो इससे वाटर मेल्ट हो जाता है from the glacier flows into, वो किस रिवर में फ्लो करता है? हुंजा रिवर में। And then joins this river joins the Indus river. Hunza river जो है ये किसकी ट्रिब्यूटरी बन गया अब? ये बन गया अब ट्रिब्यूटरी इंडस रिवर की। और हुंजा रिवर किससे ऑरिजिनेट होता है? राकापोशी ग्लेशियर से। किससे? राकापोशी ग्लेशियर से ऑरिजिनेट होता है Hunza river. Boulders and rocks can be spotted here. इस रिवर में जो है बोल्डर्स और रॉक्स पाए जाते हैं। राकापोशी ग्लेशियर जो है ये approached from Gilgit in Ladakh, can be approached from Gilgit in Ladakh, यानी कि आप इसको देख सकते हैं लद्दाख एरिया में से आप देख सकते हैं इसको गिलगिट की तरफ जो है ये फैला हुआ है, तो वहाँ पर इसको आप अप्रोच, यानी कि आप इसको देख सकते हैं, सिंपल टर्म्स में आप इसको देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं। नेक्स्ट जो है वो है ड्रैंग ड्रंग ग्लेशियर, इंपॉर्टेंट ग्लेशियर है। Drang Drung glacier also called, इसको और किस नाम से जाना जाता है? During Drung glacier is a mountainous glacier near Pensila mountain pass at Kargil Zanskar road. ये कहाँ किस पास के पास पाया जाता है? पेंसिला पास। पेंसिला पास जो है ये वहाँ पर पाया जाता है। कि कहाँ पर? एट कारगिल ज़ंस्कार रोड, जो कि कारगिल ज़ंस्कार रोड, जहाँ से कारगिल और ज़ंस्कार को रोड मिलाने वाला रोड जो है उसी रोड पे आता है पेंसिला पास। उसी पेंसिला पास के पास जो है इस ड्रैंग ड्रैंग ग्लेशियर को पाया जाता है। कहाँ पर? Kargil district of Ladakh in India. Length इसकी कितनी है? 23 किलोमीटर इसकी लेंथ है। ड्रैंग ड्रंग ग्लेशियर जो है ये एक लॉन्ग रिवर ऑफ आइस और स्नो है। इससे कौन सा रिवर ऑरिजिनेट होता है? स्टॉड रिवर।
कौन सा रिवर इससे ऑरिजिनेट होता है? स्टॉड रिवर, जो कि ट्रिब्यूटरी है किसकी? ज़ंस्कार रिवर की। और ज़ंस्कार रिवर फिर ट्रिब्यूटरी किसकी बन जाती है? इंडस रिवर की। इंडस रिवर की ट्रिब्यूटरी बना, बन जाती है। इससे कौन सा रिवर ऑरिजिनेट होता है? ड्रैंग ग्लेशियर से स्टॉड रिवर। स्टॉड स्टॉड में लास्ट में डी आता है तो डी यहाँ पर पहले आता है तो उससे आप याद रख सकते हैं ड्रैंग जो है डी से स्टार्ट होता है और एंड में यहाँ पर स्टॉड जो है टी से जो है डी से जो है एंड हो जाता है ड्रैंग ड्रोंग ग्लेशियर। ये किसमें चला जाता है? ये किसकी ट्रिब्यूटरी है? ज़ंस्कार रिवर की। और ज़ंस्कार रिवर जो है किसकी ट्रिब्यूटरी है? इंडस रिवर की। ये मैंने आपको पीछे बताया था ज़ंस्कार रिवर किससे निकलता है, वो मैंने आपको पीछे दिखाया था। Sindh river, Drass river, Zanskar river भी मैंने आपको बताया था। तो ये जो है ये क्या करता है? ड्रैंग ड्रंग ग्लेशियर, इससे कौन सा रिवर ऑरिजिनेट होता है? इससे रिवर ऑरिजिनेट होता है स्टॉड रिवर। और स्टॉड रिवर जो है ये ट्रिब्यूटरी किसकी बन जाती है? ज़ंस्कार रिवर की। तो ज़ंस्कार रिवर जो है फिर फाइनली किस में चली जाती है? इंडस रिवर में। तो ज़ंस्कार रिवर किसकी ट्रिब्यूटरी बन गई अब? इंडस रिवर की। तो इससे आपको याद रहेगा। तो ये जो है इसमें रिवाइज भी हो गए, हो गया आपको कुछ मैंने जो रिवर्स पढ़ाए थे रिवर्स में मैंने बताया था कौन सी, कौन किसकी ट्रिब्यूटरी है। यहाँ पर आपको फिर से रिवाइज हो गया होगा। और जो GLACIERS हैं ये आपको आपको याद भी रहे होंगे और आपको आसानी भी होगी समझने में, क्योंकि मैंने जो है यहाँ पर आपको बताया काराकोरम रेंज में कौन से GLACIERS आते हैं, हिमालयन रेंज में कौन से GLACIERS आते हैं और कौन कहाँ किस एरिया में पाया जाता है, ये भी मैंने आपको बताया। तो यहाँ पर मैं मैप में दिखाऊंगा आपको, ये जो है ये एरिया जो डिजिग्नेट किया गया है, ये एरिया जो डिजिग्नेट किया गया है इसमें ड्रैंग ड्रंग ग्लेशियर पाया जाता है। तो ये यहाँ पर आता है, तो यहाँ पर जो है ये ड्रैंग ड्रंग ग्लेशियर पाया जाता है, जो कि कहाँ पर किस एरिया में है? Kargil Kargil district of Ladakh in India, Pensila mountains जो है, पेंसिला पास जो है वहाँ पर पाया जाता है। ड्रैंग ड्रंग ग्लेशियर फेड किसको करता है? स्टॉट रिवर को। तो यहाँ तक हो गए कंप्लीट हमारे GLACIERS। होप आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा होगा और आपको समझ भी आया होगा। और आपको क्या करना है कि इसकी पीडीएफ जो है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन से आप पीडीएफ जो है यूट्यूब डिस्क्रिप्शन में आप पीडीएफ जो है निकाल सकते हैं। वहाँ पर टेलीग्राम लिंक होगी, टेलीग्राम लिंक जो है उसके ऊपर दबाना है, फिर ज्वाइन करना है टेलीग्राम को, और वहाँ से आप जो है इसकी पीडीएफ निकाल सकते हैं। और पीडीएफ और इस लेक्चर को दोनों को साथ में रख के फिर आप देख सकते हैं, तो तब आपको जो है ये GLACIERS याद रहेंगे, कौन ग्लेशियर कहाँ पर आता है। तो ये जो है आज का लेक्चर हमारा फाइनल हो गया। होप आपको आज का लेक्चर बढ़िया लगा होगा, अच्छा लगा होगा। बस ज़्यादा से ज़्यादा इस लिंक को शेयर कीजिए ताकि और भी इससे फ़ायदा उठाएं। और चैनल को अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब किया है तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस लिंक को शेयर कीजिए। Thank you everyone.
और पूरा।